Hello friends, welcome back to my channel. ये देखिए, मैं थालपोश बनाने जा रही हूँ। ये मैंने स्टार्ट कर लिया है। ये पहले टू रो बनाई है। यहाँ से ट्वेल्व डबल क्रोशिया, फिर ये सब में दो दो डबल क्रोशिया बनाते हुए ये रो कंप्लीट कर ली है। अब ये ऊपर थ्री डबल क्रोशिया बनाया है, फिर एक स्किप किया, फिर थ्री डबल क्रोशिया, फिर एक स्किप किया, फिर थ्री डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट वाले में ऊपर यहाँ एक में डबल दो डबल क्रोशिया, फिर एक एक, ऐसे ही रो पूरी कंप्लीट कर लेंगे। फिर थर्ड वाले में यहाँ डबल क्रोशिया, फिर सिंगल सिंगल, ये रो ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ फर्स्ट स्टार्टिंग में डबल डालेंगे, बीच में सब सिंगल सिंगल डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर ये लास्ट में भी दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। हम इंक्रीज़ करते जाएंगे हर रो में। बीच में हम ये ऐसे थ्री चेन डालेंगे, ऐसे रो कंप्लीट करके जितनी लेंथ रखनी है। उसके बाद हम यहाँ से ये एक फर्स्ट और लास्ट में डबल दो दो बनाया है, बीच में हमने सिंगल बनाया है। अब यहाँ एक कम कर देंगे, यहाँ से एक कम कर देंगे और सिंगल सिंगल और लास्ट में एक कम कर देंगे और फिर तीन डबल क्रोशिया। ये मैं आपको बताती हूँ कैसे करना है। ये देखिए, ये तीन डबल क्रोशिया, फिर बीच में एक डबल क्रोशिया। अब ऊपर फोर चेन, फिर इसमें हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, यहाँ से डबल क्रोशिया, फिर यहाँ फोर चेन, फिर ये बीच में से डबल क्रोशिया, फिर फोर चेन, ऐसे ही रो कंप्लीट करेंगे। फिर यहाँ एक स्किप कर देंगे, फिर इसमें डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर इसमें भी डबल क्रोशिया, ऐसे ही सब में डबल क्रोशिया बनाते हुए दोनों साइड से एक एक स्किप करेंगे। ऐसे हमारा ऊपर फिर ये डिज़ाइन बनता जाएगा। बहुत ही इजी और बहुत ही जल्दी बनने वाला डिज़ाइन है। आप भी इसे देखकर बना सकते हैं।
अब हम यहाँ से ये एक स्किप कर देंगे, ये स्किप कर देंगे। अब थ्री चेन डाल, फोर, थ्री चेन डालेंगे, यहाँ से डबल क्रोशिया बनाएंगे। ऐसे ही इसमें थ्री चेन डबल चेन डाली है, फिर हम फोर डालेंगे नेक्स्ट रो में, और फिर ऐसे ही सिंगल चेन बनाते हुए और ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। ये देखिए फोर चेन, फिर इसमें यहाँ एक छोड़ के यहाँ बस जितनी हमने लेंथ रखनी है उतनी लेंथ रख के इसको हम कंप्लीट कर लेंगे। फिर मैं आपको कंप्लीट करके दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा Thalposh कंप्लीट हो गया। Thank you for watching my video.